सभी इलेक्ट्रॉनिक प्रिंट मीडिया के सभी साथी, पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष आदरणीय जगदा बाबू जी, मनोज झा जी, आलोक मेहता जी, कारी शोहेब साहब जी, आप सब लोगों को विषय पता चला होगा। कृषि बिल को लेकर के उसके विरोध में हम लोगों ने पच्चीस सितंबर को सड़कों पर प्रदर्शन किया था। मैंने खुद भी ट्रैक्टर चलाने का काम किया था और ये विषय सिर्फ bihar के सामने ही नहीं बल्कि पूरे देश के सामने आया। फिलहाल के दिनों में जब से ये मौजूदा सरकार, एन डी ए सरकार, मोदी जी की सरकार चल रही है, तब से आप लगातार देखेंगे जितने भी एयर इंडिया हो, रेलवे हो, आपके भारत पेट्रोलियम हो, सारी चीज़ों को जो है बी एस एन एल हो, एल आई सी हो, सबका जो है निजीकरण किया जा रहा है, प्राइवेट हाथों में बेचा जा रहा है। हम bihar के किसानों और किसान संगठनों से हम अपील करना चाहते हैं, चाहे वर्तमान का सवाल हो या आने वाली पीढ़ियों की बात हो या भविष्य की बात हो, हम सब लोगों से अपील करेंगे कि इस काले कानून के खिलाफ आप सब लोग सड़कों पर आएं और इस आंदोलन को आप मजबूत करें। आप चाहे देखेंगे, चाहे हरियाणा हो, पंजाब हो, सारे किसान जो हैं, चाहे वेस्टर्न यू पी के हो, देश भर में किसानों में बड़ी नाराजगी है मौजूदा सरकार से। और ये वही सरकार है जो दो हज़ार बाईस तक वादा किया है कि किसानों का जो है आय जो है दुगुना किया जाएगा। अब ये किसी के समझ के पड़े हैं कि जो एम एस पी है, न्यूनतम समर्थन, जो आपका मूल्य जो है, उसको ही समाप्त करने के बाद किसानों का आय दुगुना कैसे होगा। और हमने कई बिंदु बार बिल के कमियों को हम लोगों ने उजागर किया था, हाईलाइट किया था आप ही लोगों के सामने कि एक एक सेक्टर जो एग्रीकल्चर का, जो कृषि का जो बचा हुआ है, उसको भी प्राइवेट हाथों में सौंपा जा रहा है।
इसमें आप देखिएगा, ये सिर्फ प्राइवेट हाथों में सरकार कह रही है इसलिए दिया जा रहा है कि डायरेक्ट खरीद फरोख्त उसी से करेंगे, कंपनियों से, प्राइवेट कंपनियों से। ये किसानों के लिए बेहतरी के लिए है, ये सरकार का ऐसा कहना है। हम सब लोगों ने पिछले सारे कानूनों को देखा, चाहे नोटबंदी हो, जी एस टी हो, सारे फैसलों को हम लोगों ने देखा। ये सरकार हमेशा आके कहती है कि इनके फायदे के लिए है, लेकिन फायदा जब चार साल बाद, पांच साल बाद पूछा जा रहा है तो कहने की स्थिति में नहीं है सरकार, जवाब नहीं देना चाहती है, मुद्दे से भटकाना चाहती है। और इस साफ उसी तरीके का कानून है कि आपको पूरी तरीके से ठगा जा रहा है। ये किसान विरोधी बिल है, जहां सबसे बड़ा जो किसानों का जो डिमांड अगर आप देखेंगे तो वो एम एस पी को लेकर के है कि सही मूल्य जो है फसल का वो किसानों को मिलना चाहिए। बड़ी संख्या में किसानों का हम लोगों ने सुना है कि आत्महत्या कर रहे हैं, कर्ज नहीं चुका पा रहे हैं। ऐसे स्थिति में ऐसा कानून लाना, क्योंकि देश का किसान मौजूदा सरकार के आने के बाद बेहद कमजोर हो चुका है और हमारा देश जो है पूरी तरीके से एग्रीकल्चर में सेक्टर पर डिपेंडेंट है। लगभग सत्तर से अस्सी फीसदी देश का हिस्सा या bihar का हिस्सा कृषि पर निर्भर करता है। जो अन्नदाता है, जो हमको आपको सभी लोगों का पेट पालने का काम करते हैं, जो दिन रात मेहनत करते हैं, उनके लिए ऐसा कानून बनाना जो है हम समझते हैं ये देश के खिलाफ है, हमारे किसानों के खिलाफ है। और हमने पच्चीस सितंबर को हम लोगों ने सड़कों पर आकर के प्रदर्शन किया। अभी आप सब लोग देखते होंगे कि किसान जो है सरकार से बातचीत चल रही है। कानून बनाने से पहले एक बार परामर्श कर लेना चाहिए, सरकार ने नहीं की, सबसे बड़ी भूल। अब एक दिखावटी एक स्क्रिप्ट प्ले किया जा रहा है कि सरकार जो है किसानों के हित में है।
जब सरकार कह रही है कि एम एस पी जो है न्यूनतम समर्थन मूल्य दिया जाएगा, तो लिखित तौर पे हमारे किसान भाइयों को क्यों नहीं दिया जा रहा? लिखित में क्यों नहीं दिया जा रहा? कल भी हम लोगों ने देखा कि बातचीत का दौर जो है वो चला, लेकिन किसानों ने ना तो पानी वहां का पिया ना तो खाना खाया। और इस तरह सरकार ने व्यवहार किया। जब आप पीसफुली आप कोई आंदोलन कर रहे हैं तो क्या क्या जो है लाठी से लेकर के, आंसू गैस से लेकर के, पानी के बौछारों से लेकर के इस आंदोलन को कमजोर रोकने की पूरी साजिश चली। ये अपने ही लोग हैं किसान, जो सबका पेट पालने का काम करते हैं, उनके साथ ऐसा व्यवहार किया जा रहा है। हम लोग सब लोग जानते हैं कि bihar में जहां ए पी एम सी का सवाल है, जो मंडियों की सवाल है, वो दो हज़ार छह में ही जो है रद्द कर दिया। अभी आप देखिएगा bihar के किसान जो है पलायन करने पर मजबूर हैं, अपने किसानी छोड़ दिया उन्होंने, मजदूर बन चुके हैं। और मजदूरों की ऐसी स्थिति है कि बाहर पलायन करना पड़ रहा है उनको भी बड़ी संख्या में। इसमें सुप्रीम कोर्ट का, हाई कोर्ट का, सब लोगों का फटकार आया, फिर भी ये सरकार जो है रोजगार नहीं दे पाई। अब जब मंडी जब खत्म हुआ तो इससे किसान हमारे कमजोर चलते हुए गए, जो मूल्य जो सही मिलना था वो नहीं मिल पा। अभी bihar में दो चीजों का ही एम एस पी है, दो फसलों का। अभी धान की बात चल रही है, हम लोगों ने विधानसभा में मैं इस बात को उठाया, पूरे विपक्ष के लोगों ने गोलबंद होकर के। अब धान की कीमत क्या है, मिनिमम जो है एम एस पी का अगर बात किया जाए तो साढ़े अठारह सौ रुपए है। कहीं भी bihar में धान की खरीद नहीं हो रही है। माननीय मुख्यमंत्री जी साफ तौर पे झूठ बोलने का काम कर रहे हैं, गुमराह करने का काम कर रहे हैं। ये कृषि रोड मैप बना रहे हैं, लेकिन उनको तो ये भी आंकड़ा देना चाहिए bihar के लोगों को कि आखिर कितने मूल्य पर कौन कौन सी फसलें जो है किसान जो है खरीद रहे हैं। आखिर मुख्यमंत्री इसका आंकड़ा क्यों नहीं देते? किस बात का डर है?
और खुलकर के सीना चौड़ा करके माननीय मुख्यमंत्री जी जो हैं इस बिल का हाउस में समर्थन किया और वाह वाही ले रहे हैं, किस बात की पता नहीं। हम तो उस समय भी देश की जनता को आगाह किया था कि देखो ये पहला राज्य है जहां bihar में नीतीश कुमार जी ने ए पी एम सी जो है खत्म किया, मंडी की व्यवस्था खत्म की। मान लीजिए प्राइवेट कंपनी अगर खरीदती है डायरेक्ट किसानों से, तो किसानों को कहां जाना होगा, उनका फायदा कैसे होगा? और नेगोशिएशन में अगर बात अगर फंसेगी तो कितने लेवल पर उनको जाना होगा। और अपने देश में ऐसा तो है नहीं कि भ्रष्टाचार जो है मुक्त देश हो गया है। वकील भी रखना पड़ेगा, कोर्ट भी जाना पड़ेगा, अधिकारी के पास भी चक्कर काटने पड़ेंगे, कंपनी वालों को तो कुछ नहीं करना पड़ेगा। तो इस हिसाब से तो किसानों के लिए तो कोई व्यवस्था ही नहीं की गई है इस बिल में। और आप तो देखेंगे एक बी जे पी की बड़ी सहयोगी, सबसे लंबे दौर से जो सहयोगी दल रही अकाली दल, उनके भी एक मंत्री जब केंद्र में मंत्री थे, अभी बिल आने से पहले ही इस्तीफा हुआ। अब तो पद्म भूषण से लेकर के सारे अवार्ड जो है, चाहे खिलाड़ी हो, चाहे कलाकार हो या बड़े समाज सेवी हो, सब लोग पुरस्कार जो है वापस कर रहे हैं। फिर भी ये सरकार को समझ में नहीं आ रहा। देखिए, डेमोक्रेसी में खतरा है। और पहले ऐसी परंपरा हमेशा से रही है कि जब भी कोई बात आंदोलन हुआ है तो सरकार जो है बात करती रही है, कम्युनिकेशन रहता है। अब तो मौजूदा सरकार से कोई कम्युनिकेशन नहीं है और इतनी बड़ी समस्या देश के सामने आई है और प्रधानमंत्री जी गायब हैं। क्या प्रधानमंत्री जी को किसानों की बात मिल करके सुननी चाहिए थी कि नहीं सुननी चाहिए थी? और हालांकि जब भी जनप्रतिनिधियों का ये काम होता है कि जनप्रतिनिधि चुन के आते हैं, लोगों के द्वारा चुन के आते हैं, तो वो फैसला जनता का होना चाहिए, ना कि किसी एक इंडिविजुअल का फैसला होना चाहिए।
कोरोना काल है, प्लेन चल रहा है लेकिन ट्रेन नहीं चल रहा। क्या कारण है? क्योंकि रेलवे को निजीकरण कर दिया गया। बल्कि स्कोप ज्यादा ट्रेन में ज्यादा है फिजिकल डिस्टेंसिंग का, अगर प्लेन के मुकाबले या, या बस के मुकाबले या कार के मुकाबले बात की जाए तो। कोरोना के आड़ में सभी लोगों को जो है बर्बाद किया जा रहा है मौजूदा सरकार, चाहे देश के नौजवान हो, किसान हो, मजदूर हो, व्यवसायी हो, किसी की पूछ इस मौजूदा सरकार में नहीं हो रही। पूछ तो दूर की बात, कम से कम उनका अधिकार दिलाने की जो बात होनी चाहिए वो भी नहीं दी जा रही है, उनका अधिकार नहीं दिया जा रहा। तो हम लोग लगातार इस चीज को लेकर के चिंतित हैं कि ये कोई मौजूदा स्थिति की बात नहीं। जब किसान के पास जमीन ही नहीं रह जाएगा तो किसान करेंगे क्या? ये पीढ़ियों की बात है। जहां सत्तर से अस्सी परसेंट देश हमारा डिपेंडेंट एग्रीकल्चर क्षेत्र में है, तो क्या भयावह स्थिति होगी। हम लोगों को भविष्य की भी चिंता करनी चाहिए। इसलिए हम लोगों को लगा कि हम bihar के किसानों और bihar के संगठनों से आपके माध्यम से अपील करें कि सब लोग एकजुट होकर के सड़कों पर आएं और इस आंदोलन को जो है मजबूत करें। और हम लोगों का दायित्व ज्यादा बनता है। सब लोग, हमारे पार्टी के लोग लगातार हम लोग इस चीजों को देख रहे हैं और हम लोगों ने विमर्श भी किया है सभी नेताओं के साथ। कल हम लोगों ने धरने का प्रदर्शन करने का फैसला किया है और जगह और समय जो है आपको कुछ देर में आप लोगों को बता दिया जाएगा। आप ही बता दें,
नहीं, patna में।
patna में, क्योंकि हम
गांधी मैदान में कल दस बजे से धरना, राष्ट्रीय जनता दल गांधी मैदान में गांधी जी की मूर्ति के पास, क्योंकि ये गांधी के विचारों पर सबसे बड़ा हमला है और जिन्हें सबसे बड़ा आधार भारत का मानते थे, गांव को, खेती को, किसान को, उस पर यह हमला है। इसलिए प्रतीकात्मक हम सबों की कोई शुरुआत तेजस्वी जी का नेतृत्व में कल धरना के माध्यम से गांधी मैदान के गांधी जी के मूर्ति के पास से शुरू होती है।
गांधी जी का जिक्र चला, आप लोग सब लोग जानते हैं गांधी जी को महात्मा चंपारण की धरती ने बनाया। नील की खेती जो अंग्रेजों का द्वारा जो कराया जाता था, आज तकरीबन तकरीबन वही स्थिति है कि आपको मजदूर भी बना करके छोड़ा जाएगा, आपको काम करना है लेकिन उनको सम्मान और अधिकार जो बनता है वो नहीं दिया जाएगा। तो ये एक बड़ा विषय हम लोगों के सामने है और हमको लगता है कि सरकार जब कहती है तो लिखने में, लिख के देने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब सरकार ऐसी हो रही है, bihar की सरकार, मुख्यमंत्री जी को देख लीजिए भाई, सदन में आप सब लोगों ने रिकॉर्डिंग देखा होगा, कमेटी बनाने की बात की गई थी कोरोना को लेकर के। सदन को ही जब झूठ और गुमराह कर दिया जाता है, जहां बातें नहीं सुनी जाती हैं, केवल मीडिया में बैठ करके हवा बनाया जाता है, ये हो रहा है वो हो रहा है, तो लोग विश्वास कैसे करेंगे? लगातार हम लोगों का गला फट गया चीख चीख करके, कोई सवाल का जवाब ही नहीं मिलता। अगला सत्र में मिलेगा, अगला सत्र में मिलेगा जवाब। अरे जवाब होगा तब तो मिलेगा। तो ऐसे सरकार जो झूठी सरकार हो, सदन को ही गुमराह किया जाता है। मतलब पहली बार एक परंपरा चल पड़ी है एन डी ए सरकार में, झूठ बोलो, मजबूती से बोलो, शानदार बोलो और बार बार बोलो। जमीनी स्थिति क्या है, हकीकत क्या है, जो अधिकारी दिया उसको पढ़ करके बोल दिया गया, मास्क मत लगाओ, ये मत लगाओ, वो मत लगाओ, फिर बोलते हैं हमने तो बोला ही नहीं, जो दिया वो पढ़ लिया। वही काम हो रहा है। आप किसके लिए हैं? आप देश की जनता के लिए हैं, bihar की जनता के लिए हैं। जब bihar की जनता परेशान है तो आप उस पर लाठी चार्ज करवाते हैं, किसानों पर, नौजवानों पर। तो इन सारी चीजों को देखते हुए हम लोगों को लगा कि आप लोगों को बुला करके इसका जिक्र हम सब लोगों को करना चाहिए। और कोई सवाल अगर होगा इससे रिलेटेड तो।
सिर्फ राजद सिर्फ राजद का ये धरना होगा या इसमें सारे महागठबंधन के दल हैं?
ऐसे छोटे बड़े संस्थान हैं जो विदेशी फंडिंग से चलते हैं और उन्हीं के लोग इस धरने में और इस प्रदर्शन में किसान बिल के विरोध में शामिल हैं।
देखिए, उन पे हमको कोई टिप्पा टिप्पणी नहीं करता, तो सरकार बुला करके बात क्यों करती है?
हम्म, सही बात है।
तेजस्वी जी, तेजस्वी आपके धरने में कौन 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 दल शामिल हो रहे हैं, किन किन से आपकी बात हुई?
नहीं, हम लोग सब लोगों को हम लोग शामिल थे। bihar vidhan sabha में भी आप लोगों ने देखा होगा, धान की खरीद को लेकर के साझा हम लोगों ने जो है प्रश्न उठाए थे विधानसभा में, और इसमें सभी लोगों को अभी फैसला हुआ, सब लोगों को न्योता दिया जाएगा। और ज़रूर हमारी हमारी जो चुनाव में जो लड़ाई थी किन मुद्दों पर थी? पढ़ाई, कमाई, दवाई, सिंचाई, सुनवाई और कार्रवाई वाली सरकार पर। तो हम लोग तो इस मुद्दे के साथ चुनाव में हम लोग गए ही, तो हम लोग सब लोग साथ हैं, मजबूती से साथ हैं।
Thank you, thank you.
Akali Dal की बात कही तो कि भाजपा के सहयोगी, आपके भी सहयोगी है कांग्रेस। पंजाब के मुख्यमंत्री का कल बयान आता है कि इस बिल के जरिए एंटी नेशनल गतिविधि को पंजाब में बढ़ावा दिया जा सकता है, कैप्टन अमरिंदर सिंह का कैसे देखते हैं आप?
ऐसा नहीं कहा है बयान, ऐसा नहीं।
देखिए, हमने एक तो बयान सुना नहीं, और कोई चीज़ बिना सुने हुए, देखे हुए, बिना जांचे हुए कोई प्रक्रिया देना ठीक नहीं है।
Thank you.
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।